तो चलिए चल आज आपको एक लेटेस्ट अपडेट देंगे जो कि A LEVEL CERTIFICATE से संबंध संबंधित है। बहुत से बच्चे जो हैं हमारे चैनल के माध्यम से A LEVEL का कोर्स कर रहे थे और वो पास हो चुके हैं, उनका प्रोजेक्ट प्लस वाइवा कंप्लीट हो चुका है और फाइनली उनको A LEVEL का सर्टिफिकेट मिल चुका है। तो A LEVEL के सर्टिफिकेट में इस बार आपको बहुत सारे बदलाव देखने को मिलेंगे, तो वो क्या बदलाव है वो आप कंप्लीट इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चैनल पर नया है तो उसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि ये वीडियो आपको हेल्प मिले जब आप A LEVEL की तैयारी करें, ठीक है। तो इस बार जो NIELIT ने क्या चेंजमेंट किया है वो आपको दिखाते हैं। तो सर्टिफिकेट का लाइव रिव्यू आपको देते हैं। पहले ऐसा नहीं था, लेकिन इस बार NIELIT ने बहुत सारी इसमें चेंजमेंट की है, ठीक है। तो पूरा अगर हम आपको दिखाएं प्रोजेक्ट आपका जो सर्टिफिकेट है कुछ इस प्रकार से देखिए आपको दिखाई देगा, ठीक है। और इसमें यहाँ पे सारे आपके मॉड्यूल हैं और यहाँ पे उसका ईयर लिखा हुआ है और यहाँ पे ओवरऑल उसके जो ग्रेड हैं वो दिए गए हैं, ठीक है। तो इसको हम जूम करके आपको क्लियर समझाते हैं क्या है। जैसे कि अब ये जो स्टूडेंट है इन्होंने O LEVEL देखिए नहीं कर रखा है, इन्होंने डायरेक्ट जो है वो A LEVEL किया हुआ है, इसलिए ए डायरेक्ट A LEVEL वालों के लिए दस पेपर होते हैं, ठीक है। दो प्रैक्टिकल होते हैं और दो प्रोजेक्ट बनते हैं, ठीक है। और ये स्टूडेंट हमारे माध्यम से पास हुए हैं जो भी हैं, और ये इनका जो कोर्स कंप्लीट हुआ है हमारे पास से एक से डेढ़ साल में, यानी कि एक साल सिक्स मंथ में इन्होंने जो है कंप्लीट कर लिया है हमारे पास, इन्होंने जब इनकी ज्वाइनिंग हुई है, ठीक है। बाकी देखिए इन्होंने दो हज़ार उन्नीस में भी एग्जाम दिए हैं, तो ये हमारे पास से नहीं दिए गए हैं। तो चलिए इनका दिखा देते हैं मॉड्यूल कौन-कौन से थे। तो IT tools and business system देखिए यहाँ पे लिख के आया है, ठीक है। और उसके बाद internet technology and web designing है, बाय प्रोग्रामिंग, तो देखिए इनका सी लैंग्वेज पे इन्होंने दिया है दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। जैसे कि ग्रेड है यहाँ पे देखिए दिए गए हैं। उसके बाद internet of things and application जनवरी दो हज़ार तेईस में दिया है, इसमें कि इनको सी ग्रेड मिला है। उसके बाद है system structured system analysis design है जो कि जनवरी दो हज़ार बीस का है, इसमें इनको ए ग्रेड मिला हुआ है। उसके बाद है डेटा स्ट्रक्चर सी प्लस प्लस जो कि है जनवरी दो हज़ार बीस, इसमें भी इनका सी है। Computer architecture and operating system है जुलाई दो हज़ार बाईस, जिसमें इसको सी मिला हुआ है। उसके बाद है डी बी एम एस का दिया है इन्होंने और ये जनवरी दो हज़ार बाईस में दिया है, इसमें इनको बी ग्रेड मिला हुआ है, ठीक है। उसके बाद देखिए दो प्रैक्टिकल हैं, तो यहाँ पे देखिए पी आर फाइव यहाँ पे देखिए लिखा गया है और ये भी जनवरी दो हज़ार तेईस में दिया है, इनको सी ग्रेड इसमें मिला है। उसके बाद दो इनके प्रोजेक्ट हैं, एक मेजर एक मिनी। तो मिनी प्रोजेक्ट जो है वो पी आर टू होता है, जिसका कि कोई डिटेल यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, सबमिटेड है कि नहीं, लेकिन इस बार इसका कॉलम भी NIELIT ने ऐड किया है। हो सकता है नेक्स्ट टाइम जो प्रोजेक्ट वो प्रोवाइड करें उसमें यहाँ पे उसका भी नाम यहाँ पे मेंशन किया जाए। देखिए इन्होंने इस बार क्या चेंजमेंट किया है यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे लिखा गया है स्पेशलाइज्ड एरिया इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी जो इन्होंने दिया था उस पर इन्होंने प्रोजेक्ट बनाया है। जैसे कि यहाँ पे देखिए नेटवर्क मैनेजमेंट इन्होंने लिया था और इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी मैनेजमेंट, यानी कि नाइन पॉइंट थ्री मॉड्यूल इन्होंने दिया है और टेन पॉइंट थ्री मॉड्यूल से इन्होंने एग्जाम दिया है जनवरी 2023 में, जिसमें कि एक में बी और एक में सी मिला है। और प्रोजेक्ट वन इनका जो सबमिट था वो किस टॉपिक पर था वो भी नालेट ने इसमें आप मेंशन किया है, जिससे कि आप किसी भी कंपनी में अप्लाई करेंगे तो डायरेक्टली आपका सर्टिफिकेट पे ही आपका जो प्रोजेक्ट है वो मेंशन कर दिया गया। आपको रिज्यूम में नहीं भी डालेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है साइबर सिक्योरिटी मैनेजमेंट सिस्टम में इनका प्रोजेक्ट बना है दिसंबर 2023 में और इनको डी ग्रेड मिला है, ठीक है। और 61.90 परसेंट इनका ओवरऑल बना है, सी ग्रेड इनका ओवरऑल ग्रेड मिला है, तो कोई ख़राब नंबर नहीं है, आराम से फर्स्ट डिवीज़न यहाँ पे इनकी बन गई है 61 के साथ। तो ये है NIELIT का सर्टिफिकेट और इसको वैलिडेट करने के लिए आपको इसमें जाना पड़ेगा और यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, और ये वैलिडेट हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा इसका प्रोसीजर है। और इनको देखिए जारी किया गया है 18 जनवरी 2024 को ये इनका जो सर्टिफिकेट A LEVEL का प्रोवाइड किया गया है। तो NIELIT ने ये एक चेंजमेंट किया है क्योंकि इससे पहले के अगर हम आपको सर्टिफिकेट दिखाएंगे तो उसमें ये प्रोजेक्ट वाला कोई भी ऑप्शन नहीं शो होता था, प्रोजेक्ट उसमें नहीं मेंशन किया जाता था। और ये आपको कब मिलेगा, जब आप इस पेपर को कंप्लीट करने के बाद यहाँ से आप इसको देखिए डाउनलोड कर पाएंगे रेगुलर सर्टिफिकेट पे जाके, और A LEVEL आपको सेलेक्ट करना है, registration number, date of birth डाल के, और बाकी सेम वही प्रोसीजर है। यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं certificate dot NIELIT dot G O V dot in, ठीक है। और ये आपको कब मिलेगा, जब आपके या तो डायरेक्ट A LEVEL है तो आपके 10 पेपर कंप्लीट होने चाहिए, प्लस दो प्रैक्टिकल प्लस दो PROJECT SUBMIT होने चाहिए, ठीक है। और O LEVEL के बाद अगर आप A LEVEL में हैं तो फिर छः पेपर, एक प्रैक्टिकल और एक प्रोजेक्ट आपका मेजर बनेगा, वो कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। तो जिनकी जो ही बच्चे हैं और कंप्लीट करना चाहते हैं अपना प्रोजेक्ट का कार्य, तो आप seven double zero seven six five nine nine four eight five पे मैसेज कर सकते हैं। कंप्लीट यहाँ से आपका A LEVEL का प्रोजेक्ट बनाया जाता है, प्लस वाइवा के लिए हेल्प की जाती है। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है, रिजेक्शन का कोई चांस नहीं है, ईजिली आपका सबमिट हो जाएगा। जो भी बच्चे इंस्टीट्यूट हैं या डायरेक्ट हैं उनका भी सबमिट किया जाता है, आपको इंस्टीट्यूट से कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ ऑलरेडी जो हमारे सक्सेसफुली जो PROJECT SUBMITTED हैं उनकी लिस्ट हमारे पास अवेलेबल है। काफ़ी मात्रा में जो हम लोग O LEVEL A LEVEL के मिनी मेजर प्रोजेक्ट सब कंप्लीट करके बनाते हैं, तो आप बिल्कुल बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। ईजिली आपका जो है PROJECT SUBMIT हो जाएगा, चाहे डायरेक्ट हो चाहे इंस्टीट्यूट से हो, ठीक है। तो यहाँ पे लगभग सभी के जो सबमिटेड यहाँ पे प्रोजेक्ट हैं, कोई रिजेक्शन नहीं है, तो आप हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ अपना PROJECT SUBMIT करवा सकते हैं। तो ये है आपका लेटेस्ट रिव्यू जो आपके A LEVEL PROJECT का है, कुछ इस प्रकार से आपका सर्टिफिकेट आपको दिखाई देगा। तो बहुत सारे सर्टिफिकेट हमारे पास आ रहे हैं, जैसे आते जाएंगे हम उनको आपसे शेयर करते रहेंगे। तो thank you for watching.